जहां मायोंग की बात हो, वहां श्री प्रोबिन साइकिया और श्री तिलक हजारी का जैसे उच्च कोटी के तांत्रिक और ओजा की बात ना हो, ये तो संभवी नहीं। कहते हैं कि मायोंग गाउं में वशीकरण मंत्र, काला जादू और तंत्र मंत्र से जीते जाकते लोगों को भेड़वकरी बना दिया जाता है। साइन्स और तक्नीक के जमाने में यहां जादू के जोर से चोर पकड़े जाते हैं, मंत्रों से जहरीले सापों का जहर उतारा जाता है और होता है रोगों का उप्चार. मायों के लोग अपने बच्चों को खेती बाड़ी के अलावा तंत्र मंत्र सिद्धी और जादू की कला विरासत में देते हैं इस गाउं को लेकर प्रचलित तमाम रहसे में ही बातों ने मुझे यहां आने के लिए प्रेरित किया ये गाउं है देश के उत्तरपूर्वी राज असम के मोरी गाउं जिले के गोहाटी से लगभग 40 किलो मिटर दूर ब्रह्म पुत्र नदी के किनारे तिलक हजारिकाजी सांप और जहरीले बिच्छूओं के डंक से शरीर में फैले जहर को मंत्रों के जरिये बाहर तो निकाली देते हैं और साथ ही पीतल की थाली से मंत्र द्वारा कोई भी बीमारी का इलाज या किसी भी समस्या के समयधान भी मिंटों में करते हैं तो ये है श्री तिलक हजारिकाजी का घर तो चलिए हम करते हैं प्रवेश और आप देखेंगे प्रवेश करते ही चारों तरफ का नजारा कितना सुन्दर है सामने ही जो फ्रेंट में आपको दिखाई दे रहा है उनका वो घर जहांपे वो रहते हैं और इलाज करते हैं और राइट एड़प एक बहुत प्यारा सा छोटा सा मन्दिर है बहुत ही रग बिरंगा सुन्दर में मंदिर और 2 शेर बने हुए दोनों साइड में मंदिर के तो इनको प्रणाम करते हैं और हम आगे बढ़ते हैं तो हुमें दिखाई से बात करते हैं जब तो फ्री होते हैं तब तक के लिए अच्छा लोग दिखाने के लिए रुके हुए तो कैसी दवाई देते मतलब क्या इसका रहा है अब हुए करकां दिया जैजव कर रहा है जाडब कर रहा है तो अब इलाज के हैं तो वह वी हम आपको दिखांगे कहां पर रुक सकते हैं पहले मापको थोड़ा तरफ की यहां का नजारा दिखा दें कि कि इतना सुंदर है चारो तरफ माप देखिए ओ सभी थो लोग यहां पर इलाज के लिए आते हों रुकते भी हैं तो हम आपको थोड़ा सा आसपास का एरिया जब तक दिखा देते हैं क्योंकि हमें थोड़ा सा भी टाइम लगेगा क्योंकि काफी पेशेंट अंदर बैठे हों तो हमें बीच में जाना अच्छा नहीं लगा तो इसलि विष्णुजी का मंदिर है लेकिन वो कपड़े और माला पहने तो इतना ठीक से नहीं दिख पा रहा है लेकिन विष्णुजी का मंदिर बनाया हुआ और इस मंदिर से बिल्कुल आगे ही लेफ्ट साइड में आप देखेंगे मतलब आप एंट्री करेंगे तो राइट साइड में पड़ा तो एंट्री के बिल्कुल कॉर्णर पर जो हमने आपको शॉप और बाहर से एरिया दिखाया तो यही एरिया है यहां पर इनके रुखने की वेवस्ता है और एक कमरा जो है वह बारासों से पंदरासों के बीच में रहता और एक कमरे में कई लोग एक लगाया हुआ है तो अभी तो बस हम साइड में बैठके उनका इंतजार कर रहे थे इसलिए हमने थोड़ा-थोड़ा सा यह साइड से ले लिया तो काफी अच्छा ऐसा लग रहा था कि बगीचे के बीच में वो रह रहे हूं बहुत ही सुन्दर है तो चले अब चलेंगे व प्रणाम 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 हाँ बैठे हैं तिलग हजारिका जी बताते हैं कि एक बार उनके पास एक युवक दर्द से करा रहा था वो आया और उन्होंने पीतल की भारी थाली को उल्टा किया और मंत्र पढ़ते हुए उस विवक की पीट पर चिपका दिया उसके वाद मंत्र पढ़ते रहा और थाली पर पूरी ताकत से भभूत फेंकते रहा लेकिन वे अपनी जगे से नहीं हिली काफी देर बाद थाली फिसल कर पीट से नीचे आगिरी और इसी के साथ युवक का दर्द भी चूमंतर हो गया अपनी सिद्धी साबित करने के लिए तिलक जी ने उस थाली को फिर से युवक की पीट पर चिपकाने के लिए कहा लेकिन वहां मौजूद कोई भी सक्ष ऐसा नहीं कर पाया उन्हों उन्हें ये भी बताया कि ऐसे मंतर भी हैं जिसके जरी आप तीन घंटे का रास्ता एक घंटे में तै कर सकते हैं बाहर काफी देर बाते करने के बाद वो हमें अपने अंदर कमरे में लेके गए जहां पर वो पेशेंट्स को देखते हैं तो ये उनका वो रूम है जहां पर इलाज करते हैं तो आप देखेंगे कितने सारे सर्टिफिकेट्स कितने सारी ट्रौफीresser मतलब कहां कहां तक उनको लोग नहीं जानते है आप ये अंदाजा भी नहीं लगा सकते और उनने साथ में ये भी बताया कि नदी की किनारे काशा हिला मतलब कच्छा पहाड़ी है ज जिसमें साल भर पानी भराँ रहता है, आज भी देश के विविन विवन भागों से सादक यहाँपे तंत्र मंत्र की सिध्धी के लिए आते हैं, और कहा जाता की मंत्र साध्ना की सक्ति के कारण एक कुंड सदा की भराजा रहता है, और यहाँपे दो कुंड हैं, एक जिद्ध आप इस सारी cuttings में चुकि यह असम भासा में लिखी हुई हैं तो समझ में नहीं आ रही हैं लेकिन cuttings से ही समझ में आ रहा है कि हाँ उनका दूर दूर तक लोग इनके पास आते हैं इलाज के लिए क्योंकि हम museum गयते तो museum में भी इनकी बहुत सारी photos और बहुत सारा कर detail था तो हम अगले वीडियो में जब museum की सारी चीजे आपको दिखाएंगे तब वहां पे हम इनके बारे में भी आपको दिखाएंगे तो यहां के लिए भी कहते हैं कि जो यह तंत्र है ना यह बहुत कीमती दस्तावेज हैं इनका मूल जो इनकी भाशा को समझने वाले ही बता सकते हैं जो आप यह देख रहें लिपी कुछ अलग-अलग लिखी हुई हैं बहुत सारी तो इस भाशा को जानकार कहते हैं कि जरिये आप उड़ने में किसी को मारने में या किसी को वश में करने में या क्या-क्या काला जादू या तंत्र विद्या से आप क्या-क्या क कर सकते हैं यह हमारी तो समझ से परे हैं लेकिन हां इनको जो इतिलग हजारिकाजी है इनको इस कूरी कहना चाहिए सिध्धी प्राप्त है और जो बुड़ा मायं को एक जगह है उसके लिए कहा जाता कि वह काले जादू का केंद्र है आप देखिए इनको लंदन यूके से भी मिला हुआ है सारा कुछ मतलब बहुत ही सारे इनके पास चीजें थी और अब हम खिचवा रहे हैं फोटो देखिए और मित्रो अब हम आपको लेकर चल रहे हैं श्री प्रोबीन साइकिया जी के घर पे और ये देखिए हम पहुँच गए हैं उनके घर के बिलकुल सामने ये रहा उनका घर लेकिन यहां पर पूछने पर पता चला कि प्रोबीन सार अभी घर पे नहीं है वो आउट आप से टेशन है तो हमारी उनसे मुलाकात नहीं हो पाई लेकिन फिलाल आप उनका घर तो देखी सकते हैं कम से कम तो ये भी एक बहुत बड़े तांत्रिक, एक बहुत बड़े जादुगर है, नेक्स टाइम कभी आएंगे तो हम इनसे जरूर मिलेंगे, लेकिन कम से कम इनका घर तो हमने देखी लिया है, और दोस्तों जादु की शुरूबात तो इसी गाउं से हुई है, और कहते हैं कि मु पूसरा व्यक्ति काले जादु का जानकार होता था, लेकिन अब यहां के लड़के स्कूल में विज्ञान वगरा पढ़ने लगए हैं तो इतना नहीं मानते, लेकिन फिर भी वो अपने पूर्वजों पर अविश्वास नहीं करते, वो कहते हैं मंत्रों से लोगों का भला ह तो इसको सीखने में कोई भी बुराई नहीं है, खैर इस गाउं से जोड़ी कहानियों में कितनी सचा ही है, ये तो बात की बात है, लेकिन हाँ इतना जरूर है कि बाहर के लोग आज भी इस गाउं में आने से डरते हैं, लेकिन आपको डरने की कोई जरूरत नहीं, आप आप तिलक हजारिकाजी से मिलना चाहते हैं, तो आप मेल करके मुझसे उनका नंबर ले सकते हैं, और अगर आपको कोई भी जानकारी यहां के बारे में चाहिए, आप कैसे वहां पहुंचेंगे, कैसे किसी से मिलेंगे, तो वो सब कुछ आप मुझे मेल कर सकते हैं, मैं तब तक के लिए, जै श्री कृष्णा